तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त Abhishek singh, आप देख रहे हैं Abhishek singh पोल्ट्री। अगर आपके फार्म में भी पोल्ट्री फंसे हुए हैं या फिर आप भी पोल्ट्री फार्मिंग व्यवसाय से जुड़े हुए हैं तो ये खबर बिल्कुल आप लोगों के लिए हो सकता है, क्योंकि अब जो है वो पोल्ट्री फार्मिंग पे ऑफिशियल अपडेट आने स्टार्ट हो गए हैं। राज्य सरकार के साथ साथ जो है वो केंद्र सरकार भी इस बिजनेस को लेकर के काफ़ी चिंतित और साथ ही साथ कुछ अच्छे कदम उठाते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए मैं बता देता हूं, पशु एवं मत्स्य विभाग के सचिव डॉक्टर एन सखन कुमार ने क्या कहा और पूरी वीडियो को देखें ताकि पूरी जो है वो सरकारी जो नियम है उसके बारे में आपको समझ हो, साथ ही साथ सरकार आपको कितना तक छूट दे रही है, क्या कुछ आपकी मदद करती है, क्या सहायता करती है, किस दायरे में आपको रहना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको हो सकता है। ऐसे ही अपडेटेड रहना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक they करके दूसरे को भी शेयर जरूर करें। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो है वो न्यूज़पेपर के माध्यम से हमें प्राप्त हुआ है, तो चलिए मैं न्यूज़पेपर का कटिंग वीडियो में ऐड कर दे रहा हूँ, साथ ही साथ जो है वो आपको मैं खबर भी पूरी पढ़ के सुना दे रहा हूँ, चूंकि फोटो उतना साफ वीडियो में नहीं आ पा रहा है। राज्य सरकार ने सोशल मीडिया पर चल रही फेक न्यूज पर भरोसा नहीं करने का तो आग्रह किया है, साथ ही साथ जो है वो अंडा, चिकन और मटन खाने से कोरोना संक्रमण का डर नहीं होता है, ये भी जो है वो सरकार ने खंडन कर दिया। जो अफवाह फैलाई जा रही थी उस पर भी करारा प्रहार किया है। अभी तक ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है, बल्कि नहीं खाने से शरीर में प्रोटीन की कमी हो सकती है, चिकन खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, ये जो है वो उनका कहना है। आगे बढ़ते हैं, इस रिपोर्ट को पढ़ते हैं और जान लेते हैं। चिकन खाने से पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के सचिव एन सखन कुमार ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्पष्ट किया कि पशु पक्षियों और मछलियों से कोरोना वायरस वायरस जो है वो नहीं फैलता, इसलिए लॉकडाउन में मीट मछली की दुकानें खुली रहेंगी। हालांकि उन्होंने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य है। विश्व एवं राष्ट्रीय स्तर पर शोध का हवाला देते हुए कहा कि चिकन को प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत माना गया है और सुरक्षित भी है, इसलिए बरेली स्थित केंद्रीय एवियन अनुसंधान संस्थान ने भी बताया कि भारतीय पोल्ट्री उत्पादक मानव उपयोग के लिए पूरी तरह सुरक्षित है। केंद्र सरकार ने भी स्पष्ट किया है कि चिकन खाने और कोरोना संक्रमण फैलने से कोई संबंध नहीं है, ये सिर्फ एक अफवाह है। आगे बढ़ते हैं। सचिव ने कहा कि बर्ड फ्लू, कोरोना समेत सभी तरह के जीवाणु 70 डिग्री तापमान पर मर जाते हैं। हम लोग मांस मछली को 100 डिग्री से ज़्यादा तापमान पर पकाते हैं, इसलिए यह पूरी तरह सुरक्षित है। किसानों के पुआल जलाने पर भी उन्होंने जो है सख्त नाराजगी जताई है।
आगे बढ़ लेते हैं और साफ तौर पे मैं बताता हूं कि कहां पे क्या कुछ छूट दी गई है और कहां पे क्या कुछ पाबंदियां लगाई गई है। कुछ अच्छे जो पॉइंट देख लेते हैं। पशु पक्षी का चारा दाना की दुकानें खुली रहेंगी, ये उन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि दाने का दुकान जो है वो खुला रहेगा। उत्पादों को बेचने एवं परिवहन पर भी रोक नहीं है, उत्पाद को आप बेच सकते हैं और ट्रांसपोर्टिंग में भी कोई भी दिक्कत जो है वो नहीं आने वाली है। दूध उत्पादकों की बिक्री एवं प्रसंस्करण भी मुक्त है, दूध उत्पादन के लिए भी कोई दिक्कत नहीं है। आगे उन्होंने बताया है रात आठ बजे तक खुले रहेंगे सुधा मिल्क पार्लर। जो मिल्क पार्लर है जहां पे दूध मिलते हैं वो आठ बजे रात तक जो है वो खुल खुले रह सकते हैं। फसल कटाई, बुआई एवं अन्य काम पर रोक नहीं है। अगर आप एक फार्मर है तो जाहिर सी बात है आप खेती भी करते होंगे, तो आपके जो फसल की अभी कटाई, जैसे कि अभी गेहूं का कटनी का दिन चल रहा है, तो आप उस कटाई को भी आराम से कर सकते हैं, उसमें प्रशासन का डंडा आप पे जो है वो नहीं चलने वाला, ये साफ तौर पे बता दिया गया है। अगर न्यूज सोर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं बता दूं आपको कि दैनिक जागरण जो कि पटना से प्रकाशित हुई है नौ तारीख को, उस अखबार में आप इस खबर को जो है वो साफ तौर पे देख पाएंगे। क्योंकि मैं जो भी अपडेट देता हूं वो ऑफिशियल रहता है, एक ट्रस्टेड सोर्स के माध्यम से मैं जो है वो रिपोर्टिंग करता हूं ताकि आप तक हर एक रिपोर्ट जो है वो सही पहुंचे और किसी भी तरह से आप कोई भी मुसीबत में ना फंसे। तो उम्मीद करते हैं किसान भाइयों आप बिल्कुल कानून के दायरे में रह करके, आप कानून ने इतनी छूट दे रखी है कि आप बिल्कुल आसानी से पोल्ट्री फार्मिंग कर सकते हैं। पोल्ट्री फार्मिंग में आपको कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। तो सरकार का शुक्रिया कीजिए और अपने काम पे लग जाइए और तरीके से कीजिए, इस तरीके से कीजिए कि किसी को भी कोई हानि ना पहुंचे, साथ ही साथ आपका पोल्ट्री फार्म भी अच्छे तरीके से चले। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार। कोई दिक्कत है, कोई सुझाव है, कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे। चैनल पे पहली बार आए हैं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चूंकि इसी तरह के कुछ इंपॉर्टेंट बातें पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में इस चैनल पे अपलोड किए जाते हैं। तो फिर मिलते हैं, जय जवान जय किसान जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।